दोस्तों Study91 के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज आप सभी के समक्ष समीक्षा अधिकारी के लिए अगले चैप्टर पर क्लास लेकर हाजिर हूं। दोस्तों आपने इस किताब के बारे में तो सुना ही होगा, ठीक है। RO ARO परीक्षा की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो कम से कम RO ARO की अपनी हिंदी की किताब और जीएस की किताब, ये दोनों ही किताबें होनी चाहिए। हिंदी तो वैसे ही बहुत इंपॉर्टेंट है, पूरे के पूरे साठ सवाल जो आने आपके परीक्षा में, प्री के साथ साथ मेन्स में भी ये सारे चैप्टर इंपॉर्टेंट है। फिलहाल आइए आज हम चर्चा करेंगे दोस्तों वर्तनी शुद्धि से संबंधित ऐसे सवालों के बारे में जो आपसे बार बार परीक्षा में पूछे जाते हैं या जिनके पूछे जाने की संभावना ज्यादा है। वैसे हम लोग इतने बार दोस्तों स्टडी कर चुके थे कि चीजें हमें रट गया होगा, लेकिन आज मुझे लगा ना कुछ नए सवाल पर प्रैक्टिस कराना चाहिए, कुछ नई चीजें देना चाहिए। और आप मेरी आदत बखूबी जानते हैं कि Nitin Sir की क्लास में हमेशा कुछ नया पढ़ने को, कुछ नया सीखने को मिलता है, ठीक है। तो अगर आपने किताब नहीं लिया है तो देखिए ले लीजिए, क्योंकि इसी किताब के थ्रू दोस्तों ये सारे कंटेंट मैं तैयार करता हूँ। बेस जो है दोस्तों वो यही किताब है। अभी इसका रिप्रिंट होकर दोस्तों इसका एक नया वर्जन भी आने वाला है, ठीक है। तो अगर आप जल्दी ले लेंगे तो बेहतर रहेगा, ठीक है। आगे याद रखिएगा Study91 के प्लेटफॉर्म से कई सारे विषय के लिए फाउंडेशन कोर्स लॉन्च किए गए। ये फाउंडेशन कोर्स दोस्तों आपकी नींव इतनी मजबूत कर देंगे कि आप कोई भी एग्जाम देंगे कभी भी आपको टेंशन नहीं होगा। क्यों? छोटे से छोटा एग्जाम हो चाहे बड़ा सा बड़ा एग्जाम, जब आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तो दिक्कत किस बात की है, ठीक है। ये हमारा हेल्पलाइन नंबर है, कॉल करके संपर्क कर लीजिए या फिर आप सीधे वेबसाइट या एप्लीकेशन पर आकर के ज्वाइन कर सकते हैं। स्टार्ट किया जाए वर्तनी शुद्धि का ये चैप्टर, बहुत ध्यान से सुनिएगा समझिएगा। एक तरफ दोस्तों अशुद्ध वर्तनी लिखी गई है, दूसरे तरफ आपको शुद्ध करना है। जैसे लिखा दोस्तों अनाधिकार, मैंने इधर थोड़ा स्पेस इसलिए छोड़ दिया कि आज मैं डिस्क्राइब भी करने वाला हूं कि भाई कोई वर्तनी अशुद्ध है तो क्यों है, कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट भी मैं आपको समझा दूंगा। जैसे जो अनाधिकार शब्द लिखा है ना, ये दो शब्दों से मिलकर बनता है दोस्तों। एक शब्द होता अन और एक शब्द होता अधिकार। क्या होता है दोस्तों? अन और अधिकार। अब ये अन में हलंत लगा होता है यानी आधा ना है, यह अ जाकर इस न के साथ जुड़ेगा तो ये न पूरा बन जाएगा। तो अना नहीं होना चाहिए ना, होना क्या चाहिए? होना चाहिए दोस्तों क्या? अनधिकार। क्या होना चाहिए? अनधिकार। और यहां पर गलती क्या किया दोस्तों? गलती कर दिया, यहां अना लिख दिया है, इस वजह से क्या हो गया, ये गलत हो गया। तो हम लोग ऐसे ही पहले पढ़ लेते हैं गलत सही क्या होता है, ठीक है। इसी तरह से एक दूसरा ऑप्शन दे रहा अहिल्या। होता क्या है ना, आम बोलचाल की भाषा में हमने रट लिया है अहिल्या, जबकि अहिल्या नाम का कोई अर्थ ही नहीं होता है, कोई अर्थ नहीं होता, इसका कोई मायने नहीं है, ठीक है। तो याद रखिएगा ये गलत ही लिखा हुआ दोस्तों। अहिल्या की जगह क्या होना चाहिए दोस्तों? होना चाहिए अहल्या। क्या होना चाहिए? अहल्या। मिस्टेक हमारी है, समस्या हमारी है। जब हम सही बोलेंगे नहीं तो सही लिखेंगे कैसे? बच्चा बच्चा तो अहिल्या बोलता है, बच्चा बच्चा किसे बोलता है? अहिल्या को जानता है, जबकि अहिल्या नाम का कोई शब्द ही नहीं होता है, ठीक है। नाम क्या सही दोस्तों? नाम है अहल्या। क्या नाम है? अहल्या। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आगे देखिए, आगे लिख रहा दोस्तों शमशान। अच्छा शमशान होता है कि श्मशान होता है? जल्दी से बताइए, सोचिए समझिए तब आप जवाब दीजिए। शमशान होता है या फिर श्मशान होता है? तो जब आप इसे करेंगे दोस्तों तो शमशान नहीं श्मशान घाट होता है। क्या होता है दोस्तों?
श्मशान होता है। अच्छा, श्मशान में बड़ा सा किया जाए कि छोटा सा किया जाए, ये भी बड़ी बात है। तो बड़ा नहीं दोस्तों, यहाँ पे होगा छोटा सा, क्या हो जाएगा, छोटा सा हो जाएगा, श्मशान हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह से लिखा दोस्तों प्रदर्शिनी, प्रदर्शिनी नहीं होता है, क्या होना चाहिए दोस्तों, प्रदर्शनी होता है। क्या होता है दोस्तों, प्रदर्शनी, दर्शिनी नहीं होता है। ये जो छोटा ही लगा दिया है, इस वजह से दोस्तों क्या कर दिया, यह भी गलत हो गया। आगे बढ़िए दोस्तों, अत्याधिक, वही वाला जैसे यहाँ पे किया था हमने, उसी तरह से यहाँ पर देख लीजिए हो जाएगा अति धन अधिक, अति धन अधिक बराबर क्या हो जाएगा, अत्याधिक नहीं होता, अत्यधिक होता है, अत्या नहीं होगा, क्या होगा दोस्तों, अत्यधिक होता है। क्या होता है, अत्यधिक होता है, अत्यधिक होता है, ठीक है। इसी तरह से दोस्तों जो दुरावस्था लिख दिया, इसका क्या होना चाहिए, तो पहले तो गलत लिखा है, होना क्या चाहिए दोस्तों, एक शब्द होता है दूर, दूर धन अवस्था बराबर क्या होता है, अब देखिए दूर में हलंत लगा है, इस अवस्था से अ निकल कर गया और र को पूरा कर दिया, तो यहां पर क्या होना चाहिए, यहां होना चाहिए दोस्तों दुर्वस्था। क्या होना चाहिए, दुर्वस्था। यहां गड़बड़ क्यों लिखा दोस्तों, इसलिए गड़बड़ लिखा हुआ है क्योंकि यहां पर दुरा कर दिया है, दूर की जगह क्या कर दिया, दूरा कर दिया, इसीलिए दोस्तों गड़बड़ कर दिया। यहां पे क्या होना चाहिए, दुर्वस्था। और एक चीज मुझे और डाउट हो रहा है, डाउट ये रहा दोस्तों कि जो शमशान और श्मशान होगा, ठीक है, मुझे लग रहा है मैंने यहाँ पहले सही किया था, इसको आप करेक्ट कर लीजिए, ठीक है। ये होना चाहिए दोस्तों श्मशान, क्या होना चाहिए, श्मशान। और यहाँ पर दोस्तों छोटा सा नहीं, यहाँ पर बड़ा सा ही होना चाहिए, श्मशान पढ़ते हैं, ठीक है। क्या पढ़ते हैं, श्मशान घाट, श्मशान नहीं शान पढ़ते हैं दोस्तों। ये वाला दोस्तों सही हो जाएगा, एक बार करेक्ट कर लीजिएगा। देखिए मैं आपको पहले बता दूं, मैं गूगल नहीं हूं, ठीक है, मैं भी आप ही की तरह हूं, और इस तरह की जब चीजें आए ना तो हमें बातचीत करना पड़ेगा, हमें समझना पड़ेगा। कभी से मेरे दिमाग में मैं आगे सवाल बताते जा रहा हूं, लेकिन दिमाग में ही बना है कि कुछ तो गड़बड़ हो रहा है, कुछ तो गड़बड़ हो रहा है। जब कभी कुछ गलत होता है ना तो ऑटोमेटिक दिल करने लगता है। तो याद रखेगा श्मशान ऐसे लिखा जाएगा या श्मशान है, ठीक है, और यहाँ शाह है, शाह, यहाँ स है, यहाँ शाह, ठीक है। तो बोलने का तरीका अलग अलग है, याद रखेंगे, ये होना चाहिए, जो सही होगा मैंने उसे आपको करा दिया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे एक सवाल और दे दिया, गत्यावरोध। इस जैसे भी पीछे हमने पढ़ा ना उसी तरह से ये भी है। होना क्या चाहिए दोस्तों, गति धन अवरोध बराबर क्या हो जाता है, गत्यवरोध हो जाता है। क्या हो जाता है, गत्या नहीं होगा, क्या होगा, गत्यवरोध हो जाएगा। क्या हो जाएगा, यहां पर गत्या की जगह गत्य, फिर वरोध, ठीक है, गत्यवरोध हो जाएगा, ये होगा दोस्तों। तो यहां पर दोस्तों ये गलत हो जाएगा और यहां पर ये वाला सही हो जाएगा। द्वारिका, द्वारिका नहीं होता है, जैसे हम लोग अहिल्या वाला गलत करते थे ना, वैसे यहां भी गलती करते हैं। द्वारिका नाम का कोई शब्द नहीं होता है, द्वारका होता है। क्या होता है दोस्तों, द्वारका, का द्वारका होता है, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मतलब समझ लो कि जो बच्चा नहीं जानता ना उसे भरोसा ही नहीं होता कि हमने पढ़ा क्या है, ठीक है, हमने पढ़ा क्या। मैं बहुत आराम आराम से आपको समझाते चल रहा हूं, घबराना मत। 50 से 60 सवाल करा दूंगा आज अपनी क्लास में, ठीक है, हो सकता है उससे ज्यादा भी करा दूं, बस आप ध्यान लगाए रहो, ठीक है। इसको समझ गए ना, तो कभी अहिल्या पे मात्रा नहीं देना है, कभी द्वारिका पर मात्रा नहीं देना, ठीक है। अहल्या शब्द होता है और द्वारका शब्द होता है। एक आगे शब्द दे रहा दोस्तों मैथिली, मैथिली नहीं होता दोस्तों, क्या होता है, मैथिली होता है, मैथिली। अगर दोस्तों आप नाम भी लिखते हैं ना मैथिली शरण गुप्त, तो दोस्तों मैथिली नहीं होता, वहां पर मैथिली शरण होता है, ठीक है। यहां पर क्या होगा दोस्तों, यहां मैथिली होगा, ठीक है, मैथिली। यहां दोस्तों महात्म्य नहीं होता है, याद रखिएगा महाधन अमात्य बराबर महात्म्य हो जाता है, ठीक है। यहां पर जब आप तोड़ेंगे ना तो याद रखिएगा क्या हो जाएगा, महाधन अमात्य, ठीक है, महामा, अच्छा महाधन अमात्य बराबर क्या हो जाएगा, महामात्य नहीं, याद रखेगा महा, अगर इसको करेंगे ना तो इसका शुद्ध रूप क्या हो जाता है, ये अलग हो जाता है, ये हो जाता है महामात्य। देखो कैसे हो जाता है, ये अ जाकर इसी आ में जुड़ा तो आ से तो आ ही रहेगा, वो तो कुछ और हो नहीं जाएगा, तो महा का महा ही रहेगा और मात्य जुड़ जाएगा। बहुत सारे बच्चे इसका संधि विच्छेद करते हैं और कहते हैं महा, ये महाधन अमात्य हो जाएगा, नहीं, याद रखेगा यहाँ महात्म्य शब्द है, ठीक है, महात्मा से बना हुआ शब्द है महात्म्य, तो याद रखेगा यहाँ होना चाहिए माँ, फिर होना चाहिए हा, फिर होना चाहिए आधा त, फिर आधा म, फिर य, ठीक है, ये होना चाहिए महात्म्य। क्या होना चाहिए, महात्म्य। समझ में आ गया ना, आगे बढ़ो। स्वस्थ, अच्छा मैं आपको बताऊं दोस्तों ये गलत लिखा है, ध्यान देना, मैं बहुत अच्छे से समझाने चल रहा हूं आपको। या तो दोस्तों क्या लिखे, स्वस्थ नाम का कोई शब्द नहीं होता है, या तो दोस्तों क्या होता है, स्वास्थ्य नाम का शब्द होता है, या तो दोस्तों किस नाम का शब्द होता है, स्वस्थ शब्द होता है। क्या होता है, या तो स्वस्थ होता है, वैसे ही सवाल का उत्तर हो जाएगा। ये दोस्तों एक अलग कॉन्सेप्ट पे आपको बता रहा हूं, सुनिएगा। या तो ये भी सही होता है, ठीक है, और ये भी सही है, दोनों के अलग अलग है। इस नाम का कोई शब्द नहीं होता है। जैसे मैं आपको बता दूं, एक एक हम लोग सवाल पढ़ते हैं पूज्य, ठीक है, तो याद रखिएगा दोस्तों ये जो पूज्य शब्द लिखते हैं पूजनीय, दोस्तों ये पूजनीय शब्द गलत होता है। या तो दोस्तों पूज्य बोलिए ये सही है, या तो पूजनीय बोलिए ये सही है, ठीक है, या तो ये वाला सही या तो ये वाला सही है। अगर आप दोनों को मिलाकर के एक तीसरे शब्द का निर्माण करेंगे पूजनीय तो गलत हो जाएगा। उसी तरह से या तो स्वस्थ शब्द सही है या तो स्वास्थ्य सही है, यहां स्वस्थ मत करिएगा, ये गलत होता है, याद रखेंगे। अच्छा कई बार होता होगा ना किताब आपके पास भी होगा, लेकिन इतना फुर्सत का, इतना धीरे धीरे एक एक चीजों को देखने का, इसीलिए मैं कहता हूं आप क्लास से जुड़िए, आपका कॉन्सेप्ट इतना ज्यादा क्लियर हो जाएगा ना कि मन के अंदर से जो भय है ना हमेशा हमेशा के लिए निकल जाएगा, टेंशन की कोई बात नहीं है। आगे देखिए दोस्तों उन्नतशील, उन्नतशील का क्या हो जाएगा, कहेंगे सर एकदम परफेक्ट तो लिखा है, देखिए क्या लिखा है उन्नतशील, फिर सर गड़बड़ क्या है, यहाँ दो न भी दिख रहा है, सर गड़बड़ क्या है। देखिए उन्नत नाम का कोई शब्द तो होता नहीं है, शब्द क्या होता है, उन्नति शब्द होता है भाई, उन्नति होता है, अवनति होता है, उन्नत अवनत भी होता है, लेकिन दोस्तों जब इसके साथ सील करेंगे ना, लगाएंगे, तो ये उन्नतशील की जगह उन्नतिशील होना चाहिए। क्या होना चाहिए? उन्नतिशील। क्या होना चाहिए? तो याद रखेंगे यहां पर लिखेंगे उन्नति, उन्नति, और तब लिखेंगे दोस्तों सील, तब जाके दोस्तों ये आपका परफेक्ट जवाब होगा। नहीं तो ये वाला अगर आपने किया तो फिर अब तो गलत ही है, गलती है ना, इसको समझ जाइए। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल पर आइए। लिख रहा विपन्न अवस्था, बताइए विपन्न अवस्था में क्या दिक्कत है? विपन्न सर बिल्कुल सही लिखा, वी लिखा, प लिखा, डबल न लिखा, अवस्था लिखा है। सर विपन्न अवस्था तो सही लिखा है, गलती क्या मैं आपको समझा देता हूं। आइए, विपन्न अवस्था का अगर आप संधि विच्छेद करते तो क्या हो जाता? विपन्न धन अवस्था, और जब विपन्न धन अवस्था में अ जाके इस न के साथ जुड़ता तो न तो आधा है नहीं, न के आगे आप मात्रा लगेगा तो क्या हो जाएगा दोस्तों? ये हो जाएगा विपन्ना अवस्था। क्या हो जाएगा? विपन्न के जगह विपन्ना होना चाहिए, विपन्ना अवस्था। हर बार रटना नहीं है, इस अ को ले जाके मिलाइए ना, खुद आपको आपका उत्तर मिल जाएगा। ठीक है, आगे देखिए, विरहड़ी में दोस्तों क्या गलत है? एक्चुअली विरहड़ी नाम का शब्द नहीं होता है, विरहिणी होता है। जैसे कवयित्री होता है उसी तरह से विरहिणी होता है, तो वी र फिर हिड़ी होता है, विरहिणी। क्या होता है दोस्तों? विरहिणी शब्द होता है, ये आप याद रखेंगे विरहिणी। ठीक है, इसी तरह से ज माता नहीं होता है, जा माता होता है। जो दामाद होता है ना उसी को दोस्तों क्या कहते हैं? जा माता कहते हैं। सदृश्य नाम का शब्द नहीं होता है, क्या होता है दोस्तों? किसी के सदृश है, सदृश, सदृश्य नहीं होता है। लेकिन जिस बच्चे को नहीं पता है वो तो दृश्य को समझेगा, कान से अपना आधार बनाएगा और उसके आगे स जोड़ करके काम सही कर लेगा, परीक्षा में एक नंबर गया उसका। ठीक है, तो सदृश्य मत करिएगा, क्या लिखेंगे? किसी के सदृश, किसी के समान दिखने वाले के लिए यह शब्द इस्तेमाल किया जाता है सदृश, और यहां पे सदृश होगा, सदृश्य नहीं होगा। ठीक है, आगे बढ़िए। लिख रहा है केंद्रीकरण, दोस्तों ये भी गलत है। केंद्रीकरण भी क्या गलत है दोस्तों? यह जो यह लगा दिया दोस्तों ये गलत है। यहां पर क्या होना चाहिए? यहां होना चाहिए दोस्तों केंद्रीकरण। क्या होना चाहिए? केंद्रीकरण होना चाहिए, केंद्रीयकरण नहीं। कहां अपने मन से यह डाल रहे हो भाई? केंद्रीय शब्द होता है। अब बच्चे के दिमाग में आता है ना कि सर केंद्रीय तो मूल शब्द होता है, उसी में करण लगा देते हैं, इसीलिए उसको समझ में आता है कि यह लगा रहेगा, लेकिन हम आपको बता रहे हैं यह नहीं लगा रहेगा, केंद्रीकरण शब्द होता है, याद रखेंगे केंद्रीयकरण, ये गलत हो जाएगा। आगे देखिए प्रज्वलित, बच्चा के दिमाग में दोस्तों उज्जवल प्रज्वल चलता है। जब आप उज्जवल लिखते हैं तो डबल ज करते हैं और व के साथ ये जुगा आता है, लेकिन दोस्तों जब आप प्रज्वल करते हैं तब ये वाला ज पूरा हो जाता है। याद रखेंगे उज्जवल करेंगे तो दोनों ज आधा रहेगा, प्रज्वल करेंगे तो एक ज पूरा हो जाएगा, ये अंतर होता है। बच्चा यहां समझता है कि उज्जवल वाला कॉन्सेप्ट लगाता है, गलत कर देता है। ध्यान दीजिएगा, प्रज्वलित का क्या हो जाएगा, पहले प्र लिखेंगे, फिर यहां पर डबल ज लिखेगा तो पूरा लिखेगा, ठीक है, एक आधा ज एक पूरा ज, फिर लिखेंगे वलित, प्रज्वलित, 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 वलित, ठीक है, प्रज्वलित ऐसे करके लिखेंगे दोस्तों। प्रज, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, गलत गलत हो गया, गलत हो गया, गलत, ये तो प्रज्वलित हो जाएगा ना, हमें क्या लिखना है, प्रज्वलित ना, तो याद रखेगा ऐसे होगा, एक ज होगा और ये वलित होगा, अब हो जाएगा सही प्रज्वलित, प्रज्वलित, ये सही है दोस्तों। अगर आपने ऐसे किया तो यह भी गलत हो जाएगा और यह भी गलत हो जाएगा। आप बोलिए ना, जब आप बोलेंगे तो ऑटोमेटिक, भाई लिखने के ऊपर मत जाओ, सब सही होगा। मैं लिखने के बाद मुंह से बोलता हूं ना तो दिमाग भी काम करता है कि मैं अपने मुख से बोल क्या रहा हूं। जो उच्चारण होगा वो लिखा होना चाहिए। इसको पढ़िए क्या लिखा है, इसको पढ़िए, ये लिखा है प्रज, प्रज्वलित, प्रज्वलित होता नहीं है, वो तो, तो होता, होता है प्रज्वलित, तो ये हो जाएगा प्रज्वलित, ऐसे लिखेंगे ज्वलित, ठीक है, ज्वाला वाला ज्वलित करेंगे तब जाके दोस्तों क्या होगा, इसका सही आंसर आएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अंतर्ध्यान, अंतर्ध्यान में क्या गड़बड़ी है, एक्चुअली अंतर्ध्यान में ध्यान शब्द नहीं होता है, क्या होता है दोस्तों, याद रखेंगे शब्द होता है अंतर्धान। क्या होता है, अंतर्धान, ठीक है, अंतर्धान। ये शब्द इसलिए याद आता है कि जब आप अंताक्षरी करते हैं ना तो अंत्याक्षरी होता है, वहां से आप जोड़ते हैं और फिर यहां गलती कर देते हैं। अंतर्धान शब्द होता है, अंतर ध्यान मत करेगा, ध्यान कर दिया तो आपका ध्यान भी खत्म हो गया, ठीक है, याद रखेंगे। श्राप नाम का कोई शब्द नहीं होता है, हमेशा क्या दिया जाता है, शाप दिया जाता है। विज्ञान वरदान है या अभिशाप है, शाप करते हैं, ठीक है, श्राप नहीं। ये हम लोग सुनते हैं ना कि मैं तुम्हें श्राप देता हूं, कमंडल से निकाला जल मार दिया, ठीक है, तो श्राप नहीं, शाप, शाप, ठीक है, याद रखेंगे, ये हो जाएगा। गोवर्धन दोस्तों इस तरह से नहीं लिखा जाएगा। बहुत सारे बच्चों समझते हैं कि जहां धन लिखना है ऐसे द ध करके लिख दें, नहीं, हमेशा ऐसा नहीं होता है। ये गोवर्धन की बात कर रहा है तो पहले यहां गो लिखिएगा, फिर वर्धन करने के लिए ना ऐसे लिखेंगे, ये होता है गोवर्धन, ठीक है, इसको समझिए, ये सही है, ठीक है, ये गलत है। इसी तरह से तदनंतर तदंतर दोस्तों गलत कर दिया। देखिए इसमें क्या हो जाता है दोस्तों, तदधन अंतर, क्या हो जाता है दोस्तों, तदधन अंतर, अंतर, ठीक है, तदधन अंतर, ठीक है। तो यहां पर द पूरा है, तो यहां पर क्या कर लेते दोस्तों, यहां पर कैसे बन जाएगा, यहां तदंतर जो कर लेते हैं। अब इस द को लेकर के दोस्तों लोग समझते हैं कि अ जाके उसके साथ जुड़ गया तो तदंतर बन गया, यहीं पे गलती हो गया दोस्तों। इसे त, त, तदनंतर, इसे क्या होता है सही इसका, ऐसा सोचते हैं बट होता गलत है दोस्तों। इसका सही है तदनंतर। क्या होता है दोस्तों, इसको पढ़ा जाता है तदनंतर। क्या पढ़ेंगे दोस्तों, तदनंतर पढ़ेंगे। बहुत स्पेशल सवाल है, स्टार लगाइए, एक स्टार दो स्टार। मुझे पता आप में से बहुत सारा बच्चा यहां रोक करके गूगल सर्च करने वाला, कर लो।
कर लो भैया, कर लो कर लो, बिल्कुल सही करना चाहिए, ठीक है, ध्यान देना, यही सही होगा, तदनंतर सही होगा, तदनंतर, ठीक है, याद रखेंगे, तदंतर मत करिएगा, क्योंकि इस नाम का कोई शब्द ही नहीं होता। कई बार हम अनायास का संधि विच्छेद करने पहुंच जाते हैं, जबकि उसका कोई संबंध इस शब्द से है ही नहीं, ठीक है। आप गोवर्धन को ही देख लो, क्या करोगे, ठीक है, वर्धन, बच्चा ही सोचेगा ना कि वर्धन ऐसे लिख दिया तो क्या गड़बड़ है, गड़बड़ है, ठीक है। मैं तो ये भी गड़बड़ मानता हूं कि जब हम कभी संबंध को ऐसे लिख देते हैं, मेरे हिसाब से गलत है। वैसे आजकल मानक हिंदी का प्रयोग चल रहा है, एक नई हिंदी आई है, ठीक है, टूटी फूटी हिंदी जिसे हम मानक हिंदी कहते हैं, ये मानक हिंदी में इस तरह से लिखा जाता है। वरना अगर रियल में देखेंगे कि इसको सही कैसे लिखा जाएगा तो याद रखेगा हमेशा पंचमाक्षर का प्रयोग करना चाहिए। ये हो जाएगा दोस्तों पंचमाक्षर, ये म भी पंचमाक्षर है, न भी पंचमाक्षर है, ठीक है। तो यूज हमेशा क्या होना चाहिए, पंचमाक्षर का यूज होना चाहिए, तब ये सही होगा। जैसे और भी कई चीजें बता दूं, जैसे आप जब गंगा लिखते हैं ना, गंगा ये लिखते हैं ना, मैं कहता हूं गंगा ये गलत है, फिर आप लड़ाई कर बैठोगे कि सर हर जगह तो गंगा ऐसे ही लिखा है। देखो हम हिंदी व्याकरण की क्लास ले रहे हैं ना, कई बार हमें वो चीजें पढ़ना होता है जो हकीकत है। अलग बात है कि दुनिया किस ढर्रे पर जा रही है, आप भी ऐसी गंगा लिखो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आपको जानकारी होना चाहिए ना। जैसे चलो मैंने मान लिया कि आज भारत को भारत कहते हैं या इंडिया कहते हैं, ठीक है, लेकिन आपको मानना पड़ेगा ना कि किसी जमाने में इसी भारत को हम आर्यावर्त भी कहते थे, किसी जमाने में हम ब्रह्मवर्त भी कहते थे, तो जो इसके पुराने नाम हैं वो तो आपको मानना पड़ेगा ना। तो आप पुरानी चीजें सीखते रहो, आप मत बुलाओ, आप कहो ना कि हम भारत में रहते हैं, मत कहो कि हम आर्यावर्त में रहते हैं, कोई दिक्कत, लेकिन हमें जानकारी होना चाहिए। उसी तरह से इसकी जानकारी होनी चाहिए कि गंगा हम भले ही कैसा लिखते हैं, लेकिन सही गलत की जानकारी हमें होनी चाहिए। तो ग के बाद पंचमाक्षर क्या होता है दोस्तों, अंगा होता है, तो गंगा ऐसे लिखा जाता है। आप कभी संस्कृत में देखना किताबों में या जहां पे लिखा होगा वहां आपको ऐसे ही मिलेगा, ठीक है। आप कई बार पढ़ते हैं दोस्तों कंठ लिखा हुआ, क्या लिखते हैं, कंठ ऐसे लिखते हैं ना, मैं कह रहा हूं दोस्तों गलत है। कंठ कैसे लिखा जाता है, इस ठ का पंचमाक्षर क्या हो जाता है, अड़ होता है, तो कंठ ऐसे लिखते हैं, ठीक है, कंठ ऐसे लिखते हैं, ठीक है, ये आप याद रखेंगे। जैसे हम लोग दंत लिखते हैं ना, तो दंत में भी क्या करते हैं, ऊपर बिंदी लगा देते हैं दोस्तों, ये गलत है, ठीक है, ये गलत है। कैसे लिखा जाएगा, त का पंचमाक्षर क्या होता है, न होता है, ठीक है, जिसके साथ जुड़ना है ना ये उसी के पंचमाक्षर में चलता है, ठीक है, ये आप याद रखेंगे। तो जुड़ा हुआ चीजें हैं, इस तरह से आप याद रखेगा, ठीक है। तो कंठ इस ठ के साथ, दंत इसके साथ है, ठीक है। इसी तरह से गंगा देखिए ग के साथ अंगा आ गया, ठीक है। इसी तरह संबंध में देखिए ब प फ ब भ म, जबकि ध के साथ आएगा तो न आएगा, इसीलिए संबंध ऐसे लिखा गया, ठीक है। तो याद रखेगा म और न का अंतर होना चाहिए। आप सोचो ना, यहाँ पे म को हम बिंदी दे रहे हैं, यहाँ पे न को भी हम बिंदी दे रहे हैं, ये कैसे संभव है?
आ, अगर आप पूछो हमसे कि सर ये गलत कैसे है, मुझे बताओ ये ये संबंध सही है ना, मान रहे हो? चलो मैंने ये मान लिया ये सही है, अब तुम भी मान लो कि ये सही है। अब ये बताओ कि माँ को, माँ को भी ऊपर बिंदी लगा के लिखते हैं और ना को भी बिंदी लगा के लिखते हैं, सही है? बताओ सही है? नहीं सही है भाई। इसके लिए आपको समझना पड़ेगा अनुनासिक क्या होता है, निर्नुनासिक क्या होता है, अनुस्वार क्या होता है, ये सब कॉन्सेप्ट समझना पड़ेगा, ठीक है। चंद्रबिंदु क्या होता है, तब जाके आपको समझ में आएगा कहाँ का खेला है। कैसे समझे सर? आपकी अपनी हिंदी की किताब परचेज कीजिए, सब समझ में आएगा। आइए आगे बढ़ते हैं। मिष्ठान्न भंडार बचपन से सुनते आए हैं, फलाना मिष्ठान्न भंडार, गलत है। क्या करें गलत है। लोग अपनी दुकानों पे जाके अपने बोर्ड को सही करें, आप सजेस्ट करिए, दो चार को बदलवा सकते हैं तो बदलवाइए कि भैया मिष्ठान्न नाम का शब्द गलत है। कहेंगे तो मार के भगा देगा, भगो यहां से, पता नहीं कहां से पढ़ के आ गया तू, बताना स्टडी नाइन, भगो Study91 वाले हैं, बेकार में आ गए, इतना अच्छा बोर्ड बैनर लगा चेंज करा रहे हो। अरे भैया गलत है तो गलत है, ये मिष्ठान्न नाम का कोई शब्द नहीं होता है। सही क्या होता है दोस्तों? सही होता है मिष्टान्न। क्या होता है? मिष्टान्न। क्या होता है? मिष्टान्न। करने दो, आपका काम है समझाना, कोई समझा तो ठीक, नहीं समझा तो और भी ठीक। हाँ, उल्लंघन का क्या हो जाएगा दोस्तों? उल्लंघन नहीं होता है, उल्लंघन होता है, डबल ल होता है यहाँ पर, उल्लंघन, ठीक है। तो यहां याद रखेंगे दोस्तों गलती क्या है, यहां पर उल्लंघन दिया है, जबकि होना क्या चाहिए, उल्लंघन होना चाहिए, उल्लंघन, ठीक है। तो डबल ल करेंगे तब जाकर दोस्तों ये क्या होगा, सही होगा। मजा आया पढ़ करके? सर आपकी क्लास पढ़ने में मजा आ जाता है। क्या करेंगे नितिन सर ना अपने मुंह से ही अपनी तारीफ करते रहते हैं। अब आप नहीं कमेंट करेंगे, आप लाइक नहीं करेंगे, आप वीडियो को शेयर नहीं करेंगे तो हमें ही करना पड़ेगा। चलो आ जाओ, यहां पे मुझे कोई बच्चा गलत करके बता दे स्तनपान, ये तो सर बिल्कुल सही लिखा है, स्तनपान में सर क्या गड़बड़ है? आप सोचो ना, यही तो Study91 करता है भाई, रिसर्च कर, करना पड़ता है, ढूंढना पड़ता है। आप विश्वास करो ये जो क्लास मैं बना रहा हूँ इसको पढ़ाने में भले मुझे 30-35 मिनट लगे, लेकिन इसको बनाने में दोस्तों दो दो ढाई ढाई घंटा बीत जाता है। 60 क्वेश्चन निकालने के लिए मैं 600 क्वेश्चन पढ़ता हूँ, कसम खा रहा हूँ दोस्तों, कम से कम आज, आज इस क्लास को बनाने के लिए ना मैं 500 से 600 क्वेश्चन को देखा हूँ, नहीं ये अच्छा नहीं है, ये, ये अच्छा नहीं है, ये, ये भी अच्छा नहीं है, क्या बच्चों से पूछ, ये अच्छा है, ये परीक्षा में आता है, ऐसे ढूंढ ढूंढ कर लिखा। आप, आप पढ़ रहे होगे तो लग रहा होगा कि हाँ एक एक क्वेश्चन मतलब बिठाए गए हैं ढंग से, कॉपी पेस्ट नहीं, ठीक है। स्तनपान नहीं होता, स्तन्यपान होता है। क्या होता है दोस्तों? देखिए क्या होता है, यहाँ पे स्तन की जगह न्य करेगा, क्या हो जाएगा दोस्तों? सही उत्तर क्या होता है? स्तन्यपान होता है, स्तनपान नहीं होता है। देखा मैंने इसको पढ़ा, समझा, ठीक है। इसी तरह से तत्वाधान में सर क्या गड़बड़ है? एकदम सर एकदम कसम से सही लिखा है, नहीं कसम वसम ना खाओ, गलत लिखा है, झूठ मूठ का क्यों कसम खाना। हम लोग, हम लोग तत्व भी गलत लिखते हैं, आपको पता है। हम जब तत्व लिखते हैं दोस्तों, यही लिखते हैं ना, मैं कह रहा हूं गलत है, आप पढ़ो इसको, ये तत्व है, ये बताऊं क्या लिखा है, ये लिखा है तत्व, क्या लिखा है? तत्व, बोलो तत्व, तत्व लिखा है कि तत्व लिखा है? तत्व तो तब लिखा जाता जब इस त को दो बार कर देते, अब ये तत्व लिखा है।
बोलो गलती करते थे कि नहीं? ठीक है, तो याद रखेगा यहां पर क्या हो जाएगा, यहां पर वही गलती हो रहा, त, त, ये तत्वाधान है, क्या है बोलो ध्यान से पढ़ो, तत्वाधान, तत्वाधान। हमें तत्वाधान चाहिए या तत्वाधान चाहिए? तत्वाधान, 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 ठीक है। तो याद रखेगा यहां पर क्या हो जाएगा, यहां पर हो जाएगा तत्वा, यहां पर डबल त करिएगा और फिर व करिएगा, फिर लिखिएगा धान, तत्वाधान, ये आ जाएगा सही, ठीक है। निरावलंब दोस्तों क्या हो जाएगा, ये हो जाता है निर्धन अवलंब। क्या हो जाता है, एक शब्द है दोस्तों निर, तो निर में हलंत हो जाएगा, अवलंब दूसरा शब्द हो गया, ठीक है, अवलंब। अब ये अ जाकर र के साथ जुड़ गया तो र पूरा बन गया, तो निरवलंब हो गया, निरा नहीं बनेगा ना, यहाँ पे निरा कर दिया दोस्तों, इस वजह से गलत है। इसको क्या होना चाहिए, निरवलंब होना चाहिए। क्या होना चाहिए, निरवलंब। क्या होना चाहिए, निरवलंब होना चाहिए। इसी तरह से लिखा दोस्तों राजाभिषेक। राजाभिषेक कोई चीज नहीं होता है, ठीक है। क्या होना चाहिए, राज्याभिषेक। क्या होना चाहिए दोस्तों, राज्याभिषेक, ठीक है, राज्याभिषेक। स्वातंत्र नहीं होता। अब ध्यान देना यहां भी देखिए, या तो शब्द होता है स्वतंत्र, क्या शब्द होता है दोस्तों, स्वतंत्र शब्द होता है, या तो दोस्तों जो शब्द होता है वह होता है स्वातंत्र्य। क्या होता है दोस्तों, स्वातंत्र्य। क्या होता है दोस्तों, स्वातंत्र्य, आधा न त्र य, स्वातंत्र्य, या तो ऐसा शब्द होता है, ठीक है। कई जगह पे दोस्तों ये जो स्वातंत्र्य है ना, इसको ऐसा भी लिखा जाता है, देखिए स्वातंत्र्य, त्र, त्रय मत करेगा, कई जगह पे ऐसे भी माना जाता है, बट ये वाला दोस्तों ज्यादा सही है, ठीक है। तो या तो स्वतंत्र शब्द सही होगा या तो स्वातंत्र्य शब्द सही होगा, ठीक है, ये आप ध्यान रखेंगे। अगला देखिए, मध्याह्न नहीं होता है। देखो हम लोग एक, एक गलती करते हैं, जब कभी हम लोग चिन्ह लिखते हैं तो दोस्तों चिन्ह ऐसे लिखते हैं, चिन्ह ऐसे नहीं लिखा जाता है, एक्चुअली बोलते भी गलत है। हम लोगों को होना चाहिए चिन्ह, क्या होना चाहिए, चिन्ह होना चाहिए। जैसे हम लोग ब्रह्मा लिखते हैं ना, तो देखो हम लोग, अब देखो मैं दो ब्रह्मा लिख रहा हूं, तो बताओ ये ब्रह्मा लिखा है या फिर ये ये ब्रह्मा लिखा है, बताओ ध्यान से पढ़ना, ठीक है। ब्रह्मा कौन सा वाला सही है बताओ। अब आप कहेंगे सर ये वाला सही है, तो ये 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 ब्रह्मा लिखा है, ये ब्रह्मा लिखा है। देखो बोलो मुझसे ब्रह्मा, ब्र म, म बोलो उसके बाद फिर हा, तो ब्रह्मा ये गलत है। हमें क्या बोलना था, ब्रह्मा, ब्रह्मा। हम लोग बोलते हैं क्या, हे ब्रह्मा जी, ब्रह्मा नहीं, हे ब्रह्मा जी, ब्र के बाद ह बोलना है। हम गलती से म बोलते थे, इसीलिए सारी गड़बड़ियां होती थी। तो आप समझना ये गलत लिखा है, ये सही लिखा है, ठीक है। उसी तरह से यहां क्या मध्याह्न नहीं होगा, मध्याह्न होगा। क्या होगा दोस्तों, पहले ह बोलेंगे बाद में न बोलेंगे। क्या करेंगे दोस्तों, मध्याह्न। क्या बोलेंगे, मध्याह्न, ठीक है। पहले ह कहेंगे बाद में न कहेंगे, तब जाके दोस्तों ये सही हो जाएगा, ठीक है। कैसा लगा पढ़ करके बताओ, क्लास खत्म कर दिया जाए? नहीं नहीं नहीं, अरे जाना मत भाई, अभी तो आधे पे पहुंचे हैं, इंटरवल हुआ है हमारा, ठीक है। कैसा लगा पढ़ करके? देखो मैं आपको विश्वास दिला दूं, जितने शिद्दत के साथ मैं हिंदी पढ़ा रहा हूं उतनी शिद्दत से दोस्तों मैं जीएस की क्लास पर भी काम कर रहा हूं। आप प्लेलिस्ट में चेक करते रहना, हो सकता है आप बाद में वीडियो देखें, ठीक है। तो दोस्तों आके देखना जरूर से, जबरदस्त क्लास बनाई जा रही है तो जीएस की। और ये जो जीएस की किताब है ना, हिंदी की किताब तो अल्टीमेट है, इस तरह की कोई किताब मार्केट में है ही नहीं भाई। क्या खासियत है नितिन सर आपकी किताब का? सिर्फ एक खासियत, उससे कोई टक्कर नहीं ले पाएगा। हर चैप्टर में 500 सवाल, यहाँ पढ़ लिया वर्तनी शुद्धि, यहाँ प्रैक्टिस कर लिया जम के, काम खत्म। बताओ इतना सवाल प्रैक्टिस करने के बाद आपका दिमाग फिरेगा, गलत करेगा? होगा ही नहीं गलत, चाह के भी आप गलत नहीं करोगे। तो ले लो भैया ये किताब, इससे बढ़िया कुछ नहीं है। और जो जीएस की किताब है ना, इसको भी ले लो, ये तो एक अलग ही पैटर्न पे लिखा गया, ठीक है। इसमें मैंने ये बताने का प्रयास किया कि आज आयोग ने एक सवाल दिया तो अगली बार उसी सवाल से पांच सवाल मैंने पैदा किया। अब कल्पना करो एक से सवाल, एक सवाल से पांच सवाल निकालना कितना डिफिकल्ट काम है। आप सोच के देखो, आप बना नहीं पाओगे, इतनी मेहनत किए गए इस पे, ठीक है। ये हमारा हेल्पलाइन नंबर है, कॉल करके संपर्क कर सकते हैं, या टेंशन मत लीजिए, ऑनलाइन ऑर्डर कर लीजिए। कई सारे बच्चे हमेशा इसके चक्कर में होते हैं कि सर कैश ऑन डिलीवरी मिल जाता। एक स्थान फ्लिपकार्ट में मत जाना, बेकार सा साइट है, मैं थक गया हूँ फ्लिपकार्ट से, ठीक है। आप जाना सीधे मीशो पे, जबरदस्त, मतलब क्या डिलीवरी सिस्टम भी अच्छा उसका है, चीज़ें बेहतरीन है, सब कुछ अच्छा है, तो कैश ऑन डिलीवरी आप वहां से कर लो, या फिर आप इतने नितिन सर पे भरोसा करो। क्या भाई, जो इंसान 150 के लिए यार मेरे पे भरोसा नहीं करेगा फिर तो क्या पढ़ा रहा हूँ मैं यहाँ। मेरे बच्चों, ये, ये जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ इसका कोई मूल्य है? ये मैं जो दे रहा हूँ उठा के देख लेना, अच्छी से अच्छी पूरे भारत में चाहे जो भी आपको पेड क्लास पढ़ाया हो, इतने शिद्दत के साथ कोई वर्तनी शुद्धि नहीं पढ़ाएगा आपको। और वर्तनी शुद्धि नहीं, चाहे जो चैप्टर हो, हर चैप्टर ईमानदारी से पढ़ाता हूँ, ठीक है। तो इतना भरोसा करो ना कि भाई सौ डेढ़ सौ रुपये नितिन सर चीटिंग नहीं करेंगे, ठीक है। एक दो दिन किताब लेट पहुंच सकती है, लेकिन चीटिंग वाली कोई बात नहीं, ठीक है। तरु छाया दोस्तों, तरु छाया तो ऐसे भी गलत लिखा है। यहाँ पर क्या होना चाहिए दोस्तों, तरु के बाद दोस्तों क्या होना चाहिए, आधा च रहेगा, तरु छाया पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं? तरु छाया। ये तरु छाया लिखा है, हमें तो तरु छाया चाहिए, ठीक है। ब्रह्मा मैंने आपको पीछे बता ही दिया था, क्या हो जाएगा दोस्तों, ऐसे करेंगे, पहले ह करेंगे बाद में म करेंगे तो ब्रह्मा हो जाएगा। जुखाम नहीं होता दोस्तों, जुकाम होता है। बच्चा जानता ही नहीं कि जुखाम होता, सर हमको बहुत जुखाम हो गया है, जुखाम नहीं हुआ है, जुकाम हुआ है। क्या हुआ है? जुकाम, जुखाम नहीं होता है, ठीक है, तो याद रखिएगा। इसी तरह से अब यहां पर देखिए, बहुत दोनों सवाल अपने आप पे स्टैंडर्ड सवाल है, दोनों गलत लिखे हैं। एक लिखा है संगठन, तो संगठन नहीं होता है, क्या होता है दोस्तों? संगठन होता है। क्या होता है दोस्तों? किसी चीज का संगठन। क्या लिखा है दोस्तों? संगठन। और ये संगठन जो लिखा है दोस्तों, ये क्या होता है? ये होता है संगठन, ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। संगठन अलग चीज है, संगठन अलग चीज है, ठीक है। तो ये आप ध्यान दीजिएगा। यथेष्ट नहीं होता है, यथेष्ट होता है। क्या होता है दोस्तों? यथेष्ट शब्द होता है। यहाँ ट होना चाहिए, ठ नहीं होना चाहिए, ठीक है। आगे बात समझ में मजा है पढ़ करके, ऐसे ही सवाल है। आओ थोड़ा स्पीड में करते हैं। आगे लिखा दोस्तों सुश्रूषा। अब आप कहेंगे सर यहाँ क्या गलती हो गया? गलती हो गया दोस्तों सु में, ठीक है। ये जो सु लिखे है ना, ये छोटा, ये सॉरी ये छोटा सा है, इसके जगह पे आपको बड़ा करना था, बस यही गलती, बाकी सब मामला सही है। तो हो जाएगा सुश्रूषा। क्या हो जाएगा दोस्तों? सुश्रूषा, ये हो जाएगा दोस्तों सुश्रूषा, ये दोस्तों आपका सही हो जाएगा। ये आप पढ़ रहे होंगे ना, जल्दीबाजी में लगता अच्छा है, ठीक है। ऐसे एक सवाल और भी काफी गलती होता दोस्तों, लिखा रहता दोस्तों आशीर्वाद, ऐसे लिखा रहता आर, ये आशीर्वाद नहीं लिखा है, ये तो आशीर्वाद लिखा है, ठीक है। हमें क्या चाहिए? आशीर्वाद ना, तो आशी लिख करके ये जो उड़ने वाला र है ये व के ऊपर जाएगा तब जाके सही होगा। ये है आशीर्वाद। ये जो उड़ने वाला र होता है ना, हमेशा आगे अगले वर्ड पे जाता है, आशी र फिर वाद पढ़ेंगे। उसी तरह से अगर इसको पढ़ेंगे तो क्या लिखा है? ये लिखा है पूर्ण जन्म। हमें क्या चाहिए? हमें चाहिए पुनर्जन्म, ठीक है। तो पुनर्जन्म चाहिए तो क्या करेंगे दोस्तों, ये जो उड़ने वाला र है ये ज के ऊपर जाएगा तब जाके सही होगा। यहां देखिए वही लिखा है, यहां दुर्व्यसन लिखना चाहिए। ये क्या लिखा है दोस्तों? ये दु व्य दुव्यरसन लिख दिया, व्यरसन। हमें दुर्व्यसन चाहिए तो याद रखेंगे यह व्यय के ऊपर उड़ने वाला लग, र लगेगा तब जाकर ये सही हो जाएगा। संग्रहित नहीं होता है, क्या होता है दोस्तों? संग्रहित होता है। क्या होता है? गृह होगा यहाँ पे, और अच्छा गृह होगा, संग्रहित, तो संग्रहित होगा कि संग्रहित होगा? याद रखेंगे यहाँ ह भी लिखेगा और मात्रा भी चेंज करिएगा। इसी तरह से जागृति नहीं होता है, क्या होता है दोस्तों? जागृति होता है। क्या होता है? जागृति, ठीक है। इसी तरह से ये जो जागृत लिखा है, जागृत नहीं होता है दोस्तों, ये जागृत होता है, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, या तो ये सही है या तो ये सही है। यहां का देखिए, यहां का संबंध इससे मिल रहा होगा ना, गलत है, ठीक है। और इसका संबंध दोस्तों इससे मिल रहा होगा ना, गलत है, ठीक है। तो इसको समझ के चलिए, बहुत अच्छा सवाल है। आप किसी बच्चे से पूछ के देखो ना, हर बच्चा गलत करता है, पता नहीं क्या हो गया बच्चे को, गलतियां होती हैं, लेकिन आप मत कीजिएगा। आपसे निवेदन भैया, बहुत अच्छे से इसको मैं बना रहा हूं, आपको दे रहा हूं, और इसको पढ़ लेना। मैं नहीं चाहता मेरा कोई बच्चा पढ़ के भी चीजों को गलत कर दे, ठीक है। आगे देखिए, ये देखिए बड़ा अच्छा सवाल है। ये सहस्त्र जो लिखा है ना, हम लोग ऐसे लिख देते हैं, गलत है। सहस्त्र नाम का कोई शब्द नहीं होता है, सहस्र होता है। क्या होता है? हजार को कहा जाता है ना सहस्र, ठीक है। तो क्या लिखेंगे? स ह, और ये स लिखेंगे, फिर यहाँ ये वाला र लगा देंगे, ये सहस्र होता है। उसी तरह से इसको स्त्रोत हम पढ़ते हैं, स्त्रोत, स्त्रोत नहीं होता, स्रोत होता है। क्या होता है? स्रोत। ऐसे स लिखेंगे, ओ की मात्रा देंगे, त लगाएंगे, और यहाँ क्या लगाएंगे? ये लगा देंगे, तब जाके सही होगा। इसी तरह से स्त्राव नहीं होता दोस्तों, क्या होता है? स्राव होता है। पहले साव लिख दीजिए, फिर ये लगा दीजिए, स्राव हो जाएगा। ज्योत्सना दोस्तों गलत लिखा है, कैसे हो जाएगा? पहले लिखेंगे ज्योत, फिर आधा त, फिर आधा स, फिर लिखेंगे ना, ठीक है। ये होता है दोस्तों ज्योत्सना। ये तो बहुत बच्चे करते गलती करते हैं, ठीक है। ये देखिए पुनरोक्ति जो लिखा है ना, ये होता है दोस्तों शब्द यहाँ पर होता है पुनर्धन उक्ति। क्या होता है दोस्तों? पुनर्धन उक्ति बराबर क्या हो जाता है? अब यह उ गया, अगर र के साथ लग गया तो ये तो रू बनना चाहिए था, रो बना दिया, तो रो तो गलत बना दिया ना, हमें क्या चाहिए था? रू चाहिए था, तो क्या हो जाता है दोस्तों? पुनरुक्ति हो जाता है। क्या हो जाता है दोस्तों? पुनरुक्ति हो जाता है, ठीक है। और यहाँ छोटा उ करिएगा, रू, रू भी दो प्रकार का होता है। देखिए एक ऐसे रू होता है और एक ऐसे रू होता है ऐसे, तो एक को छोटा रू पढ़ते हैं, एक को बड़ा रू पढ़ते हैं। ये क्या है दोस्तों? ये छोटा रू है। ये वाला क्या दोस्तों? ये बड़ा रू है। इसको पढ़ते हैं इस तरह से। अत्योक्ति नहीं होता, अति धनोक्ति होता है। इसका अगर आप विच्छेद करेंगे तो आपको मिलेगा दोस्तों अति धन उक्ति। तो अत्योक्ति नहीं होता दोस्तों, क्या होता है? अत्युक्ति होता है। क्या होता है? यह उ रहेगा, छोटा उ है ना, तो उ ही की तरफ जाएगा, उ बनेगा। अत्युक्ति इसको पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं? अत्युक्ति। ये बताओ मुझे, कुछ नया मिला मेरी क्लास में कि नहीं मिला? दिल से बताना, ठीक है। कमेंट मन से करना, ठीक है। ऐसा नहीं कि नितिन सर के लिए लिख दिया कि हाँ नया मिला, मिला तो लिखना, नहीं मिला कोई बात नहीं, नहीं लिखोगे तो कुछ और करूंगा आपके लिए, और मेहनत करूंगा। मैं बुरा नहीं मानता किसी बात का, ठीक है। मेरे अंदर आदत है, मैं किसी चीज को बुरा नहीं मानता। काहे का बुरा मानना भाई? अगर आप कह रहे हो कि नितिन सर अच्छा नहीं पढ़ा रहे तो नितिन सर को तो चाहिए और अच्छा पढ़ाएं। ये भावना होनी चाहिए ना कि ये भावना होनी चाहिए कि हम ईगोइस्टिक हो जाए कि नहीं, अरे कैसे बोल दिया इसने कि अच्छा नहीं पढ़ाता, और अच्छा पढ़ाना है और मेहनत करना है, तो आप तो बूस्टर हो हमारे लिए, ठीक है। आगे बढ़ो, आगे लिख रहा दोस्तों शरदोत्सव, ठीक है। देखिए यहां पर क्या करेंगे दोस्तों, अब मान लीजिए एक शब्द है शरद, ठीक है, शरद और दूसरा शब्द है उत्सव, तो ये अगर जाएगा उ इसके साथ तो शरदोत्सव बनेगा ना, वो थोड़े बन जाएगा, ठीक है। वो गलत कर दिया दोस्तों, यहाँ पे क्या बनना चाहिए? शरदोत्सव, ठीक है। क्या बनना चाहिए दोस्तों? शरदोत्सव। क्या बनना चाहिए? शरद धन उत्सव बराबर क्या बनेगा? शरदोत्सव बनेगा, ये आप ध्यान रखेंगे, ऐसे कर लीजिए उ, ठीक है। इसी तरह देखिए तदोपरांत दे दिया, तो याद रखेगा तद, तद धन उपरांत आ गया, तद धन उपरांत में अगर उ गया इस द के साथ जुड़ा तो क्या हो जाएगा? तदु बन जाएगा। क्या बनेगा? तदु बन जाएगा, तदुपरांत। क्या बनेगा? तदुपरांत। यहां तदो लिख करके दोस्तों गलत कर दिया, ठीक है। इसी तरह से निरावलंब लिख के गलत कर दिया, निर्धन अवलंब बराबर क्या हो जाएगा? निरावलंब हो जाएगा। क्या हो जाएगा? निरावलंब। ये मुझे लगता है पीछे मैंने पढ़ाया था, रिपीट हो गया। नवरात्रि, आय हाय, आइए भक्तजनों का नवरात्रि में स्वागत है। स्वागत है तो ठीक है, नवरात्रि में नहीं, नवरात्र में स्वागत है, नवरात्रि गलत शब्द है, कैसे बताऊं मैं आपको, ठीक है। तो याद रखेंगे क्या होना चाहिए, नवरात्र होना चाहिए, नवरात्र, नवरात्रि नहीं, ठीक है। इसी तरह से दुरात्मागढ़ नहीं, दुरात्मगढ़, दुरात्मा, देखिए दुरात्मा तो गलत आत्मा को कहते हैं, तो दुरात्मगढ़ होता है, दुरात्मागढ़ नहीं, दुरात्मगढ़, ठीक है। दुरात्मागढ़ ये गलत हो जाएगा, ये जो आ की मात्रा दिया ना यही मिस्टेक है। राजागढ़ नहीं होता दोस्तों, याद रखेंगे राजगढ़ होता है। क्या होता है, क्या होता है दोस्तों, राजगढ़ हो जाता है, ठीक है। ऐसे तो बहुत सारे शब्द हैं, जैसे आप देखिए पक्षी ऐसे लिखते हैं, लिखते हैं ना पक्षी ऐसे लिखते हैं, बिल्कुल सही है। लेकिन अगर आप लिखिए पक्षी राज तो क्या हो जाएगा पता है आपको, तब आप पक्षी में छोटी की मात्रा लगा दीजिएगा, ये सही हो जाएगा। बच्चा बच्चा जानता है योगी कैसे लिखा जाता है, योगी ऐसे लिखा जाता है, ये सही है। लेकिन जब आप योगी राज लिखेंगे ना, और अगर आपने गलती से योगी राज ऐसे लिख दिया तो याद रखना ये गलत हो जाएगा। योगी राज कैसे लिखा जाएगा, ऐसे लिखा जाएगा योगी राज। क्या होता है, योगी राज, ये सही होगा। गुप्ता जी सही पढ़ा रहे हैं कि भवकाल मारते चले जा रहे हैं? <laughs> नहीं भाई, आपके साथ खिलवाड़ थोड़े करना है। लक बाय चांस कभी ध्यान में कुछ नहीं आया, कुछ गलत निकल गया मुख से, कुछ गलत लिख गया, उसके लिए मैं क्षमा चाहता हूं। बट ना तो इंटेंशन होता है, ना ही मेरी कोशिश होती कि मैं आपको गलत डिलीवर करूं। क्यों डिलीवर करूंगा गलत? इतना दो तीन घंटा चार घंटा मेहनत करके लाता हूं, गलत करने के लिए लाता हूं, अच्छे के लिए लाता हूं भाई, गलत क्यों करूंगा? जो सही है मैं वही आपको पढ़ा रहा हूं, बस मन लगा के आप पढ़ते चलो, टेंशन न लीजिए, ठीक है। व्यवहारिक, तो याद रखिएगा यहाँ पर मूल शब्द है दोस्तों व्यवहार। कौन सा मूल शब्द है? व्यवहार। व्यवहार में दोस्तों एक प्रत्यय लग जाता है। जब कभी एक प्रत्यय लगे ना तो याद रखिए जो पहला वाला वर्ण होता, अक्षर होता, उसमें आ की मात्रा लग जाती है। तो व्यवहार का क्या हो जाएगा दोस्तों, याद रखिएगा ब्य की जगह ब्या हो जाएगा, ब्या, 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 व्यावहारिक, व्यावहारिक, ठीक है, व्यावहारिक, ब मत करेगा, व्यावहारिक। अनुपात, अनुपातिक का क्या हो जाएगा दोस्तों, गलत है, अनुपातिक नहीं होता है, अनुपात तो मूल शब्द हो गया, इसमें एक प्रत्यय जुड़ा तो अ के साथ आ की मात्रा जुड़ जाएगा, क्या हो जाएगा, आनुपातिक हो जाएगा। क्या हो जाएगा, आनुपातिक हो जाएगा, ये सही होगा। प्रमाणिक में वही हाल है दोस्तों, प्र की जगह क्या हो जाएगा, प्रा हो जाएगा, यहां पर क्या हो जाएगा दोस्तों, प्रामाणिक हो जाएगा। अनुवादित का क्या हो जाएगा दोस्तों, अनुवादित को अब बहुत सारे बच्चे क्या करेंगे, इत प्रत्यय देखा नहीं, कर दिया अनुवादित। अरे यार, अनुवादित नाम का भी कोई शब्द नहीं होता, शब्द होता है अनुदित नाम का। क्या होता है, अनुदित। तो जो मूल शब्द है दोस्तों वो अनुदित है, ये तो फर्जी में दे दिया था, आप कहां बहते चले जा रहे हो, इतना रफ्तार में मत करो कि गड़बड़ी हो जाए, ठीक है। सुलोचिनी नहीं होता दोस्तों, सॉरी सुलोचनी नहीं होता है, फिर क्या होता है, सुलोचिनी कर दें, छोटी की मात्रा लगा दें, नहीं तब भी अगर जो बच्चा ये सोच रहा है कि सुलोचनी कर दिया जाए तो याद रखें दोस्तों वो भी गलत सोच रहा है, ठीक है। इसका क्या होना चाहिए, इसका होना चाहिए सुलोचना। क्या होना चाहिए, सुलोचना। क्या होना चाहिए, सुलोचना। ये दोस्तों सही है, ठीक है। इसी तरह से साम्राज्ञी नहीं होता दोस्तों, क्या होता है, सम्राज्ञी होता है। क्या होता है, सम्राज्ञी। क्या होता है, स की जगह, सा की जगह क्या होना चाहिए, स होना चाहिए, तब जाके आप जो है इसे सही कर पाएंगे, ठीक है। आई बात समझ में? कहीं कोई डाउट हो तो बताएं, नहीं डाउट हो तो फिर क्लासेस समाप्त किया जाए। पर एक बात याद रखेगा दोस्तों, किताब ले लीजिए, आपके हित के लिए बता रहा हूं। अभी इसका नया संस्करण जारी होने वाला है, अभी ये कम प्राइस पे मिल रहा है क्योंकि पुराने जो है काफ़ी दिनों पहले किताब छपी थी, अब नया वर्जन आ रहा है, इस वजह से दोस्तों हो सकता है प्रिंट में दस बीस तीस रुपये का इजाफा हो जाए। तो बेहतर यही है कि आप अगर ले लेंगे तो ठीक रहेगा, नहीं लेंगे तो कुछ दिन बाद लेंगे। मुझे पता है लेंगे तो ज़रूर से, आज नहीं लेंगे, आज मोटिवेशन नहीं मिल रहा, चार छः दिन बाद मोटिवेट हो जाएंगे, ठीक है, फिर आप ले लेंगे, ठीक है। तो मुझे लगता है कि ज़्यादा दिन का स्टॉक है बचा नहीं, थोड़े दिन का स्टॉक है, थोड़ी प्रिंट और लेके आ रहे हैं कि आपके एग्जाम अभी थोड़ा सा दूर मुझे नजर आ रहा है, इसलिए मैं प्रिंट मंगा रहा हूँ, वरना फिर मैं प्रिंट भी नहीं मंगाता, ठीक है। तो आपके पास मौका है, आप ले लीजिए, ठीक है। कैश ऑन डिलीवरी चाहिए तो मीशो से ले लीजिए, और ऐसे आप हमारे वेबसाइट से लीजिए, भरोसा तो ही होगा नितिन सर पे, ठीक है, कहीं कोई टेंशन नहीं है, आराम से लीजिए। ऐसे विषय जो पूरी तरह से पढ़ा दिए गए हैं, ये उन्हीं के हैंड रिटन नोट्स हैं, इन्हें भी आप परचेज कर सकते हैं। बाकी किताबें हैं, कोर्स हैं, टेस्ट सीरीज भी बहुत जल्दी आपके बीच में लेके आ रहा हूँ, तो आप बस जुड़े रहिए हमारे साथ और अपनी तैयारी को आगे बढ़ाते रहिए। आज का सेशन दोस्तों ही समाप्त होता है, मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। जय हिंद, जय Bharat, thank you, thank you so much.